Hello friends, welcome to my channel. My channel name is Babita Vishwakarma. आप लोग कैसे हो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही यमी एंड टेस्टी recipe लेकर आई हूँ। तो आप लोगों को देख के तो अंदाज़ा हो ही रहा होगा, तो मैं बता देती हूँ, ये है पनीर चिल्ली मस recipe, paneer chilli recipe है ये, और काफ़ी खाने में टेस्टी है और बनाना बहुत ज़्यादा सिंपल है। आप दो मिनट के अंदर या तो पाँच मिनट के अंदर आप ये पनीर चिल्ली घर पे ही बना सकते हो। ढाबा होटल से भी बहुत ज़्यादा अच्छा ये घर का बना हुआ पनीर चिल्ली आपको लगेगा। और मैंने बनाया था, काफ़ी ज़्यादा टेस्टी था, और जैसे हम होटल्स में ढाबे पे खाते हैं ना, उससे भी कहीं ज़्यादा बहुत ही टेस्टी था। तो चलिए इस प्यारी सी recipe को स्टार्ट करते हैं और पनीर चिल्ली की, और क्या-क्या चीज़ें लगने वाली स्टेप बाय स्टेप शेयर करूँगी, तो वीडियो में बने रहिएगा एंड तक। और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर वीडियो को लाइक कीजिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पे क्लिक कीजिए, जिससे मेरी जो भी नई वीडियोस आएंगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो चलिए फिर tasty and healthy paneer chilli. तो सबसे पहले यहाँ पे हमें रख लेनी है कढ़ाई। तो गैस पे कढ़ाई रखनी है, कढ़ाई को गरम करना है। उसके बाद इसके अंदर मैं डालूँगी तेल। तो यहाँ पे मैं तीन से चार बड़े चम्मच तेल ऐड करूँगी, क्योंकि मुझे इसमें पनीर फ्राई करना है और इसी तेल में फिर मैं ये पनीर चिल्ली बनाऊँगी। तो तेल को अच्छे से गर्म होने देना है। जब तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आप पनीर फ्राई कर दीजिए। अगर आप ये, मैं तो सरसों का तेल यूज़ की हूँ, अगर आप कोई दूसरा तेल यूज़ करना चाहते हो तो आप यूज़ कर सकते हो, बट मैं सरसों के तेल में ही सब्जी वगैरह हर चीज़ बनाना पसंद करती हूँ, क्योंकि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैंने पनीर को जो है छोटे-छोटे पीस में कट कर लिया था। उसके बाद जो है अब मैं अच्छे से तेल में अलट पलट के अच्छे से फ्राई करूँगी। ज़्यादा हमें गोल्डन नहीं करना है, बस थोड़ा सा हमें फ्राई करना है। तो गैस का फ्लेम हमें जो यहाँ पे मीडियम रखना है, हाई पे नहीं रखना है। और ये इसे अच्छे से हमें पनीर को पका लेना है। तो जब तक पनीर फ्राई हो रहा है तब तक मैं अपनी आगे की जो तैयारियां वो बता देती हूँ। लहसुन, अदरक, हरी मिर्च ये लिया है मैंने और अच्छे से चॉप कर लिया है। उसके बाद मैंने प्याज एक लिया और उसको ऐसे एक एक छिलका जैसे निकाल दिया है मैंने। और यहाँ पे शिमला मिर्ची मैंने काट लिया है। और यहाँ पे मैं लेने वाली हूँ पनीर चिल्ली मसाला मिक्स। तो काफ़ी ज़्यादा टेस्टी है और बनाना बहुत ज़्यादा इजी है, आपको कोई भी अलग मसाला डालने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही झटपट बनने वाली पाँच मिनट में पनीर चिल्ली है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा पनीर अच्छे से फ्राई हो गया है।
आपको थोड़ा थोड़ा करके पनीर को फ्राई करना है और ज़्यादा गोल्डन प्लीज़ मत कीजिए क्योंकि फिर पनीर चिल्ली दिखने में अच्छी भी नहीं लगेगी। और यहाँ पे बहुत ही अच्छे से कलर आ गया है पनीर जैसा मुझे चाहिए था मैंने वैसा फ्राई कर लिया है। अगर आपको उससे ज़्यादा करना है तो आप कर सकते हो। तो चलिए और भी पनीर है उसे भी हम फ्राई कर लेते हैं फटाफट। तो अभी इसी तरीके से मतलब जो मैंने पूरा पनीर था और मैंने पाव किलो पनीर पूरा अच्छे से फ्राई कर लिया है। अभी उसी तेल में, उसी कढ़ाई में आपको पनीर चिल्ली बनाना है तो अलग से कोई बर्तन लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको लहसुन, हरी मिर्च, अदरक जो मैंने बारीक चॉप कर लिया था वो डालेंगे और इसे अच्छे से हम पकाएंगे कि इसका जो कच्चापन है वो निकल जाए और पनीर चिल्ली में इसका स्वाद आए। तो चलिए अच्छे से इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से पकाते हैं। तो आप देख सकते हो अच्छे से लहसुन और हमारा मिर्ची और अदरक अच्छे से पक चुका है। मतलब ज़्यादा हमें गोल्डन नहीं करना है, ज़्यादा इसका कलर नहीं चेंज करना है। और अब इसके बाद हम डालेंगे शिमला मिर्ची और प्याज मतलब कांदा। और ये डालने के बाद अच्छे से इसे चलाएंगे और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है फ्रेंड। और प्याज और शिमला मिर्च को ज़्यादा नहीं पकाना है, तो 80% तक बस पकाना है। और इसे अच्छे से आप ढक के भी पका सकते हो 2 से 3 मिनट के लिए। उसके बाद आप जो है इसके अंदर और भी मसाले जो है पनीर चिल्ली में लगने वाले वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और आप देख सकते हो कितना प्यारा सा लग रहा है ना। तो अब मैंने सिर्फ एक ही शिमला मिर्ची यहाँ पे लिया था। उसके बाद ये मैंने ले लिया है पनीर चिल्ली मसाला मिक्स। यहाँ पे मैंने 10 वाला एक पैकेट ले लिया है। आपके अगर ज़्यादा पनीर होगा तो 2 पैकेट यूज़ कीजिए, पर यहाँ पे पनीर मैं पाव किलो ली हूँ तो मैं एक ही पैकेट यूज़ करूँगी। बस अभी क्या करना है, पानी डाल के इसे एक अच्छा सा घोल बना लेना है हमें। और बहुत ही झटपट बनने वाली ये पनीर चिल्ली है फ्रेंड, क्योंकि इसका मसाला काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। अब हम इसके अंदर अब प्याज और शिमला मिर्ची अच्छे से पक चुका है तो अब इसके अंदर हम डालेंगे पनीर। जी हाँ, पनीर तो आप देख सकते हो कितना दिखने में खूबसूरत लग रहा हो, खुशबू तो बहुत अच्छी आ रही है। अब इसे भी हमें जो है 1 से 2 मिनट हमने अच्छे से चला लिया है। अब जो मैंने च-, पनीर चिल्ली मसाला अच्छे से घोल लिया था पानी डाल, तो हम यहाँ पे ऐड करेंगे। और अब इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा जो है मैं और भी चीज़ें डालूँगी। और अगर आपके पास होगा तो डालिए, अगर नहीं होगा तो सिर्फ ये पनीर, अ, चिली मसाला भी आप सिर्फ डाल सकते हो, तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है। पर मेरे पास था वो चीज़ तो मैंने वो डाल दिया। तो चलिए फिर मैं आगे बताती हूँ मैंने क्या-क्या चीज़ें, अ, ली है और भी, अ, पनीर चिल्ली बनाने के लिए।
तो यहाँ पे मैं एक चम्मच जो है सोया सॉस डालूँगी, उसके बाद एक चम्मच जो है रेड चिली सॉस और थोड़ा सा नमक। और ये मैं पनीर चिल्ली में डाली जिसे खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आपके पास होगा तो आप डाल सकते हो, नहीं होगा तो कोई बात नहीं है। तो देखिए आधा चम्मच मैंने चिली सॉस मतलब एक चम्मच पकड़ लीजिए, मैंने उतना डाल दिया है। अभी इसे अच्छे से चलाएंगे। अभी दो से तीन मिनट अच्छे से इसे ढककर पकाएंगे और आप धीरे धीरे देखोगे ये ग्रेवी एकदम डार्क होते जाएगी, गाढ़ी होती जाएगी। तो आपको ज़्यादा टाइम के लिए इसे नहीं पकाना है, सिर्फ दो से तीन मिनट इसे ढक के पकाना है। तो यहाँ से दो से तीन मिनट अभी नहीं हुए हैं, मैंने अभी सिर्फ रखी हूँ दो से तीन मिनट पकाने के लिए। अब यहाँ पे आप ढक्कन हटा लेंगे और देखेंगे हमारी पनीर चिल्ली रेडी हुई है कि नहीं। तो आप देख सकते हो कितना प्यारा सा कलर आ गया है ना, और एकदम गाढ़ा हो गया ये पनीर चिल्ली। तो अगर आपको और गाढ़ा चाहिए तो आप और एक से दो मिनट पका लीजिएगा, और अगर आपको नहीं चाहिए, थोड़ा मतलब ग्रेवी टाइप में चाहिए तो थोड़ा सा आप एक दो मिनट में पका लीजिएगा और ये हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारी पनीर चिल्ली बन के रेडी हो गई है। अभी लास्ट में हम डालेंगे हरा प्याज। तो मैंने उसके पत्ते लिए और वो काट के मैंने इसके अंदर ऐड कर दिया है, जिससे खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो आप इसे रोटी, राइस या पराठे के साथ खा सकते हो, दाल राइस के भी साथ खा खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा। I hope आप लोगों को मेरी ये recipe बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, क्योंकि बड़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने के लिए और आपके एक लाइक से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलता है, अपनापन लगता है। तो प्लीज़ आप लोग लाइक कीजिए। और यहाँ पे एक कटोरी में मैं सर्व करूँगी पनीर चिल्ली को, और यहाँ पे गर्मा गर्म पनीर चिल्ली बनके रेडी होगी सिर्फ पाँच मिनट में।